असलाम ओलाइकूम ओल्कम टू मैं चैनल रियल फूट फीशन आज मैं आप सब की साथ शेयर करने वाली हो कोलकता स्ट्राइल सम्चम स्वीट्स का रेसिपी यह स्वीट्स खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी रहता है और घर पे बहुत ही असानी से बन जाती एक दम दुक अब लग देख सकते हो मैं कितने अच्छे तरीके से गुन रही हूँ अब देखिए मेरा डो कितने अच्छे तरीके से बनकर रेडी हो चुका है अभी मैं अपने हाथों पर थोड़ा सी घी लगा लूँगी अभी मैं इसके चोटे-चोटे गोले बना लूँगी आपकी मर्जी आप कितने भी साइस के गोला बना सकते हो यह पर आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपके जो बॉल है उसमें कोई क्राक ना आए क्योंकि क्राक आने से आपकी मिठाई तूट सकते हैं देखे अब मेरे सारे बॉल बनकर रेडी हो चुके हैं यह पर मैंने देड़ कप चीनी और तीन कप पानी एक बड़े से बर्तुन में चाशनी बनाने के लिए लिए हूँ अब इसमें में दो ऐलाची याट कर रहे हूँ फ्लेवर के लिए अब मैं इसे बॉल आने तक पका लूँगी और बीज बीज में मिक्स करूँगी अब इसको कबर करके बॉल आने तक पका लूँगी अब देखे मेरी चाश्टी में बॉल आ चुक है अभी मैं एक एक करके सारे बॉल आट करूँगी अभी मैं इसे कवर कर के 15 मिनिट तक ढखकर फका लूँगी इस बिस में आप ठकर नहीं खोल सकते हो देखेद 15 मिन हो चूके है और में इस मटा is double हो चूक एया हमें इसे एक घंटे तक इस तरीके से इमीडियम फ्लेम फे ही पकाना है और बीजबीज में थोड़ा थोड़ा गर्मपनी एड़ करते हुए पकाना है क्योंकि हमें चाशनी को पतला ही रखना है गाड़ा नहीं करने है 45 मिट हो चुके हैं अब मैं इसे लास्ट टाइम गर्मपनी एड़ कर रही हूँ इसे मैं और 15 मिनिट तक इसी तरह ही पकाऊंगी फिर फ्लेम को बन कर दूंगी और उसे से घंटे ढखकर ठंडे होने के लिए में रख दूंगी कि छे घंटे पूरे हो चुके हैं और मेरी मिठाई बिलकुल ठंडी हो चुके हैं अब मैं एक बोल में मिठाई को डिश आउट कर रही हूँ हुआ है जरनिशिंग के लिए में मिठाई पर थोड़ अचा मिल्क पाउडर डाल रही हूँ अब लोग देख सकते हो मेरी मिठाई कितने खुबसूरत दिख रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी है अब देख सकते हो मेरी चम चम मिठाई जो है बनकर रेडी हो चुके हैं बहुत आसानी से और बहुत जल्दी बनकर रेडी हो चुके हैं और अजकर मेरा रेसिपी अगर पसंदा है तो मेरी चैनल को जरूर सब्सक्रेब करें और मेरे वीडियो अगर पसंदा है तो मेरे वीडि झाल झाल झाल